हेलो गाइस, स्वागत अब सभी का हमारे शैनल इंगलीज education में आज हम सिखेंगे हिंदी नामों को इंगलीज में लिखना और आने वाले कुछ दिक्कतों को हमेशा के लिए दूर कर देना ठीक है तो क्या के दिक्कते हो सकती हैं दिक्कते ये होती है कि जब लिखा हो उसके लिए आप कई बार सिर्फ के का इस्तमाल होता है कई बार के साथ यह लगा होता है जब की के साथ है तब बताया जाता है जब आ की मात्रा लगा हो और कई बार तो आ की मात्रा का मतलब बच्चे यह समझते हैं कि क्या डबले होना चाहिए तो क्या सही है क्या गलत है आज हम इन सब को जानेंगे अपने इस वीडियो में ठीक है तो जो बच्चे चाहते हैं हिंदी नाम को इंगलिस में लिखना उन बच्चों के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और जिन बच्चों को आता है कोई बात नहीं आप एडवांस लेवल की इंगलिस सीखिए त चलिए पहले हम यह सिखते हैं कि जब कोई वेंजन आधा हो तो इसको इंगलिस में लिखना कैसे है जैसे कि मैंने लिखा क्या और मैंने लिखा क्यों जब आपको आधा का दिखे तो आपको उसके लिए जो इसका स्पेलिंग होता है तो का का होता है के तो आपको लिखना है के दोनों में ही यह को आप इंघलिएस में वाय कहते हैं आपको ए लगाना है वैसे सब्द के अंत में जो भी बेंजन होता है उसके साथ यह लगा और पूरा लिखा हो सिर्फ उसका स्पेलिंगा रहते है लेकिन अलग से अगर आ की मात्रा दिखे तो आपको लगाना है यह नियम याद रखना है तो यह हुआ क्यों लिखना है तो आधा का के लिए के लिए यह के लिए आपको वाय लिखना है ओ की मात्रा के लिए आपको लिखना होता है यह यह क्यों ठीक है अब इसी के जगा अगर यहां पर लिखा होत कर यह राक कर लिखा रहता यह राक लिखा रहता समझाने चाहता हूं दोनों जगब का है ठीक है का आपको फर्स्ट में भी दिख रहे है का आपको लाश्ट में भी दिख रहे है पर देखना किसे में ए लगेगा किसे में नहीं लगेगा जब मुझे इंग्लिस में कर लिखना होगा तो मैं लिखूंगा के ए आर कर जब मुझे राक लिखना होगा तो मैं लिखूंगा आर ए के अब यहाँ पर देखो यहाँ पर के के बाद ए लिखा है मैंने पर यहाँ पर मैंने नहीं लिखा क्योंकि यहाँ पर लिख दूँगा तो यह गलत हो जाएगा लेकिन अगर मैंने यहाँ नहीं लिखा है तो यह सही है अब ऐसा क्यों हुआ यह doubt आपके मन में होना चाहिए समझते हैं जब हमने यह देखा कर तो यहाँ पर का पहले स्थान पे है और जब कर से सुरुवात हो का सब्द के अंत में नहीं का सब्द के सुरुवात में हो तो इस कर के लिए आपको के लिखना है और चुकि सुरुवात में हो तो आप उसको ए लिखेंगे तब पता चलेगा वो पूरा का है अगर आप स्रिप का लिखते हैं मतलब के लिखते हैं इसका मतलब वो आदा है तो जब तक आप उसमें की मात्रा नहीं लगाएंगे ये नहीं पता चलता कि ये पूरा लिखाए की नहीं तो हमेशा अगर कोई वेंजन किसी सब्दर के सुरवात किसी भी वेंजन से और वो पूरा का पूरा है। आ Stephen कवह कर लिखना ज़िए। आई बात समझ लास्ट वाला भले पूरा लिखा हो पर लास्ट वाले इक सिर्प स्पैलिंग जासे कि रह है रह को आप और बोलते तो आपने सिर्फ लिखा ठीक है उसे तरग मात्र है ऐसले मैंने एलिख दिया अब आप यहां पर एक और होना चाहिए तो हां आप लिख सकते हैं आर के साथ डबल से लेकिन एक पताच चल जाएगा क्यों राख है ठीक है लेकिन आप डब दबल ए और ये के राक लाश्ट में क्यों नहीं लगाया क्योंकि जब सब्द के अंत में कोई वेंजन हो तो उसको स्पेलिंग लिखते हैं एकी मात्रा नहीं लगाते यह होता है नियम आई बास समझ ठेक तो इसी तरह से हर बताय हुए नियम को आपको ध्यान में रखना है औ लेकिन हमारा माइंड ऐसा कि हम कई चीजों को भूल जाते हैं तो भूले इसलिए आपको लिख करके रखना जरूरी है ठीक है बच्छो चलिए आगे बढ़ते हैं अब मैंने लिखा रावड क्या लिखा रावड तो रा के लिए आप आर आगकी मांत्रा इसलिए ए व के लि पूरा वा लिखा इसलिए लास्त में अड़ा है अड़ा के लिए आप एन लिखते हैं योग आपका रावन अब मैंने लिखा कम कम को हम बोलेंगे के A M, यह होगी आपका कम, ठीक, अब मैं बोलूँगा नम, नम के लिए ना के लिए आपको N लिखना है, पूरा ना हिसले एक ही मात्रा लगाना है, अब मा का M, यह होगी आपका नम, ठीक है, इसी तरह से, अगर मैंने लिखा बम, तो यह मैंने B और मा लिखा बम, तो ब के लिए आपको B लिखना होता है, पूरा बह इसले A की मात्रा लगाएंगे, और M का मतलब मा यह होगी आपका, ठीक है, उसी तरह से अगर मुझे गम लिखना है, तो ग के लिए आप इंगलिस में G लिखते हैं, पूरा गह इसले A क के लिए M, ठीक है, तो लाश्ट वाला बहले पूरा लिखा हो, उसमें A नहीं लगाना है, यह आपको याद रखना है, उसी तरह से मैंने लिखा अगर रट, बच्चे जो समझने पाएता उसको रटते हैं, तो मैंने बोला रट, तो रख के लिए R, पूरा रह इसले A, रख, टी के लिए ट, यह हो गया रट, ठीक, उसी तरह से कुछ बच्चे बोलते हैं, बच, तो बच, तो बच के लिए आपको B, पूरा बह इसले A, चा के लिए आपको CH लिखना है, यह हो गया बच, ठीक, टच, अभी इंग्लिस में टच अलग होता है, पर आप अभी इसको इंग्लिस में लिखेंगे, प्रापर इंग्लिस नहीं, बस इसको इंग्लिस रूप आंतरन, तो यह होगा T का टा, A की मांतरा, अच्चा के लिए C, यह ह हो गया T, ठीक है, और इंग्लिस में टच अलग ही लिखते हैं, यह तो हो गया आपका basic, ठीक, अब हम यह सिखेंगे अभी, कि आधे आधे वेंजन अगर लिखे जाते हैं, तो फिर उसको आप किस तरह से लिखेंगे, अब क्या-कैसे नाम होते हैं, आपको सोचना है, जो आ ठीक है, अब A की मात्रा क्यों नहीं लगाएंगे, यहां पर मतलब A क्यों नहीं लिखेंगे, इसले नहीं लिखेंगे, क्योंकि यहां पर यह जो सा है वो आधा है, जब सा आधा होता है, तब आपको यहां पर ऐसा कुछ नहीं लिखना है, यह नहीं कोई और vowels, अब यह है, तो यह कि लिए आप Y लिखेंगे, आ की मात्र है, फुरा A लिखेंगे, मा है, मा कि लिए अपको M लिखना है, यह हो गया आपका, स्याम, क्या हो गया यह? स्याम, ठीक है, इसी तरह से अगर मैंने लिखा, स्थाई, क्या लिखा बच्चो, स्थाई, में E की जगा, बड़ी की म मांत्रा वो मतलब Y अस्वारिया में बढ़ी को नहीं रहेगा था है था के लिए आप की मांत्रा है लिख दो आई है तो लिख दो यह तो फिर या लिख दो यह होगा आप का स्थाई आप डबल में लगा सकते कोई दिक्कत नहीं है ठीक है आगे बढ़ते हैं इसी तरह से और नाम बताते जाईए जो आधियक शरू से स्टार्ट होते हैं कि याद करो याद करो जल्दी बचाओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ क्या होना चाहिए अच्छा हम स्वागत बोलते हैं क्या बोलते हैं स्वागत ठीक यह वाला आधासा के लिए एस व के लिए आफ पी का इस्तिमाल कर सकते हैं डबलू का स्वागत यह आपका स्वागत ठीक है बच्चो इसी तरह से और बताओ अब ऐसे नाम बच्चों को लिखने में बहुत दिक्कत होता है देखे कैसे लिखेंगे इस वाले स्वाग के लिए ऐस लिखेंगे पढ़ने पर क्या सुने दे रहे है म्री म्री मर और यी तो पहले तो म है इसले एम री तो आर और आई यह हो गया म्री इसम्री ती तो यह हो गया आपका यह स्मृति समझाया इसी तरह सब को बहुंँ सारे नाम लिखना है अभी मैं आपको इसका पूरा एक सीरिज दोंगा जिसमें आप आधारा वाली आधारा की मात्रह हो जिसमें ऐसे-ऐसे आप नामों को लिखेंगे जिसे की क्रीपा आपको लिखना होता है ठीक है क्रीपा तो क कव है पहला वेंजन इसले के क्री सुनाई दे रहे तो यह हो गया आरई जब रि सुनाई दे आरइं लिखो के लिए पी एक ही मात्रह हो गया आपका क्रीपा ठीक है डबले नहीं लगाना है श्रिप एके याद रखने आपको क्रीपा ठीक है अगर मैंने कहा स्री तो यहां पर र लगा है स्री अब आपको इंगलिस में लिखना है एस एच सो के लिए आर इस्री डबली भी लगा सकते हैं और ऐसे ही लिखा जाता है कॉमनली स्री ठीक है आगे बढ़ते हैं अगर लिखा है प्रीथ क्या लिखा है बच्चो प्रीथ लिखा है या सौरी प्रेम अब आपने ऐसा तो दो बार देख लिए अब ऐसा वाला देखे यह भी आधर रा होता है ठीक है तो आब इसको इंगलिस में कैसे लिखेंगे पाय है ना जिस पर रहा लगए तो पहले तो वसे इंजल हो न चलुवी तो पी रहा है तुरंत उसके बाद तो आर एकी मातर्या एसलिए ई- उम यह होगा प्रेम ठीक अब उसी प्रकार द्रव्य क्या लिखा यह द्रव्य तो दा के लिए आपको डी क्या लिखने है सी dy रह तो आर पूरा दा सरा सा अधा व के लिए वा मैं मिलिए अ अभिया अब यहां पर you पूरा यहां सुनाएदर रहा है यहां-पर आप यह लिख सकते हैं ठीक है इन द्रवय नहीं होगा इन द्रवय होगा तो फ्रत नहीं है पड़ने वाले सक Article जाएंगे कि आपने इसको द्रव्य लिखा है ठीक है बच्चों आगे बढ़ते हैं ठीक है अगर आपने सुक्राणू लिखा तो इस वाले साग के लिए एस चोटाव की मांत्रा के लिए यू क्र तो पहले क क्र बाद में आ रहे तो आर आखी मांत्रा थो ये सुक्राणू आ के लिए एन और छोटाव के मांत्रा नू शुक्राणू लेकिन यही पर अगर इस वाले सा के जगा ये वाला सा होता स्वारी ये वाला सा तो आपको यहां पर SU के जगा आपको पहले SH लिखना पड़ता फिर यू लगाना होता ठीक है चल लिए अब आपको दिक्खत नहीं होगा आकी मात्रा लगाने में और नामों को लिखने में ठीक तो नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर होना चाहिए यह आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं ठीक है कमेंट करके बताएं कि आपका वीडियो किस टॉपिक पर होना चाहिए फिर आपके लिए वो वीडियो प्रसुत हो जाएगी हमारे शैनल इंग्लीज एजुकेशन में ठीक है बच्चो तो अभी के लिए बाई ठैंक्स पर वाचिंग वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर बाई बाई झाल